यह मामला है इस देश के राष्ट्रपदी और सविधान के सनमान का तो दान मंत्री जी मैं संसर्थ होन को गटन करते हैं अपने अधिकार में करेंगे लोग सवा के अड्रेक्षिन ने उन्हें इन्वाइट किया है लिए अगर आप निमंत्रपद्र का देखें अगर आप कार्ष देखें तो समिधान के दुछे नंबर के दो नेता होते हैं उपर राष्ट्रपदी उनका भी नाम नहीं है राष्ट्रपती तो है ही नहीं, अरे राष्ट्रपती को निमंत्र दो दिजिए, बात यहां अध्यी को, उस बारे में कोई नहीं बोल रहा है, क्या हम राष्ट्रपती को कुई नहीं बुला रहे हैं, उस राष्ट्रपती जी का नाम क्यों नहीं है, एक्स-प्रेसिदेंट आफ इंडिया रामनार्कु उन्जों को बुलाया नहीं है, उनको ने मंतर नहीं है, तो क्या ये एक पार्टी का नमारो है, क्या है? उसकों पर जवाब दी है। पोजिशन का गलोग है, यह देश के सन्मान का गलोग, नहीं पार्लमण, यह कोई area program नहीं है, यह देश का काईरफ्रम है. यह दैशनल प्रोग्रम है रास्टय काईरफ्रम है, और देश का एक संशुष्थ का उल्हकाटन होने जारॏं. अब आप बोल भया है कि इंदरा गांधी जी ने फलाना फलाना इस्टेंशन के आता पार्लेमेंट का उसका उद्वड़न के आता राजियो गांधी जी ने लैबरी का उद्वड़न के आता लैबरी की इमारत और पार्लेमेंट के आता वहां सत्र नहीं बैटता है, इस सत्र तो पार्लेमेंट के ज़र रहा है, सामने आकर बात करिए, आश्टुलिया में डिमाकरसी है या पपुआ गियाओं में हमारे चरण सपर्ष किया यह क्या है, इस देश की लोगशाई धारा शाई, लोगगंतर धारा शाई होड़ा है, मैं इस देश्टा इवेंट में बात में मानता है, हमें फे इनुडेशन आया है, मैं निम्मर ऑफ पार्लेमेंट, जब बड़े आजमे की शाधी होते हैं गाव में तो पुरे गाव को शाज्यों को बुला ले, इनके लोग जाते हैं और पुरे गाव में इनूडेशन देज जाएए खानों को आईए, मिलों को आईए, कॉक्टेल दिनर है आईए, और कुछ आईए, लेकिन मुद्दा ये है कि राष्ट्यपति को क्यों नहीं कि आए, अब बूस बारे, मुद्दा ये है उपराष्ट्यपति कहां गाये पोगों, जो राज्य सवात उप्रमाण, अज ह बाडवा ने जी कहां गाये पोगों, यहां हमारे सवाल का जवाब देजाए, और क्या है?